नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि कुंडली में जो गुरु ग्रह होता है वो सही में शुभ होता है या नहीं। क्योंकि कई दफ़ा आपने देखा होगा या फिर सुना भी होगा कि गुरु का भ्रमण है आपके लिए काफ़ी अच्छा है, कोई भी आपकी राशि हो, गुरु आपके राशि में है या फिर आपके त्रिकोण की राशि में है आपकी राशि के, तो वो आपको शुभ फल देगा, या फिर गुरु की अंतर्दशा है, गुरु की महादशा है तो वो आपको शुभ फल देगा। लेकिन सही में आपने कभी देखा है, सोचा है या फिर जाना है कि गुरु ग्रह हर एक राशि के लिए शुभ हो सकता है? तो इसका जो उत्तर है, जैसे हम आगे बढ़ेंगे, जैसे हम विस्तार से इस बारे में सोचेंगे तो आपको पता चलेगा कि जो गुरु ग्रह है वो कितना शुभ है, अशुभ है या फिर वो शुभ है भी या नहीं। तो सबसे पहले हम चर्चा करेंगे, एक बात आप मन में अच्छी तरह से जान लो कि कोई भी ग्रह हो, मतलब ये जो बारह ग्रह है, हर्षल, नेपच्यून, प्लूटो को भी अगर हम ध्यान में ले ले तो ये जो बारह ग्रह है वो बारह ग्रह पूर्णतः शुभ या पूर्णतः अशुभ नहीं होते, क्योंकि एक ही ग्रह सभी राशि के लिए पूर्णतः शुभ या पूर्णतः अशुभ नहीं होगा। यदि जैसे कि हम और एक वीडियो निकालेंगे जिसमें शनि ग्रह के बारे में भी कहेंगे आपको या फिर मंगल ग्रह के बारे में भी करें कहेंगे। अभी जो नॉर्मली हम देखते हैं कि गुरु अगर आपका अच्छा हो तो आपके आ, आपका जो शादी के होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं या फिर अच्छी घटनाएं जो होती है वो, लेकिन वो सभी राशि के लिए होता है क्या? तो वो सभी राशियों के लिए नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि ये जो ग्रह है वो जो ग्रह किन राशियों के लिए शुभ या किन राशियों के लिए अशुभ है ये भी जानना ज़्यादा आवश्यक है। क्योंकि अगर आप ज्योतिष शास्त्र में देखो तो गुरु जो है उसकी जो प्राथमिकता है वो काफ़ी अलग है। गुरु ग्रह के बारे में हम देखा, अमूमन तौर पर यह देखा जाता है कि गुरु ग्रह की जो विशेषता है वो ऐसी कही जाती है या फिर जनमानस के मन पर इसका यही प्रतिमा होती है कि अगर आपका गुरु अच्छा है या फिर आपने गुरु का कोई रत्न धारण किया तो फिर आपको पैसा या फिर धन बहुत ज़्यादा मिलेगा, या फिर आपके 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 जीवन में बहुत ज़्यादा अधिभौतिक जो सुख होते हैं जो कि पैसों से खरीदी जाती हैं वो आपको मिल सकते हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं। फिर हमारे जो शास्त्र है उसमें जो गुरु ग्रह है वो अच्छा क्यों माना गया है? देखिए, हमारा जो शास्त्र है, मतलब जो भारतीय जो शास्त्र है या फिर भारतीय जो तत्वज्ञान है वो बहुत मायनों पर मन पर चलता है। मन पर माने कि हमने ये जाना है कि जो सुख हम देखते हैं कि या फिर सुख जिसे कहा जाता है जो कि पैसों से खरीदे जाते हैं, वो सही में हमें आनंद नहीं देता। वो जो सुख होता सुख होता है वो सही में हमें सुख नहीं देता। वो सुख की आकांक्षा जो होती है वो और भी ज़्यादा तीव्रतम कर देता है। आपने देखा होगा कि कोई भी चीज़ अगर आपने ली, अगर समझो कि आपने बहुत अच्छा टीवी ले लिया, बहुत बड़ी स्क्रीन वाला स्मार्ट जिसे टीवी कहा जाता है, वो आपने टीवी लिया और तीन चार साल के बाद आपको लगा नहीं इससे भी और अच्छा टीवी मार्केट में आए हैं जिसमें और की और भी कई उपलब्धियां हैं जो कि आप देख सकते हो और भी अच्छा लग रहा है, तो आप और भी अच्छा टीवी लेने के लिए आपकी जो मानसिकता है वह तीव्रतम हो सकती है। या फिर आपने अगर स्मार्टफोन लिया तो उसके संदर्भ में भी यही भावना होती है। मतलब ये तो तय है कि जो जो भी वस्तु पैसे से खरीदी जाती है वह हमें सुख पूर्णता नहीं देती। तो जो सुख की व्याख्या होती है वो संपूर्णतः हमारे मन के ऊपर आधारित होती है, मतलब हमारा जो समाधान है उसके ऊपर आधारित होती है। जब किसी भी वस्तु के प्रति या किसी भी आदत के प्रति हमारा जब समाधान हो जाता है तब उसके प्रति हमारा जो अट्रैक्शन है, हमारा जो आकर्षण है वह समाप्त हो जाता है। तो वो जो बात है, मतलब आकर्षण की जो बात है या फिर समाधान की जो बात है, वो बात आपको गुरु देता है। तो गुरु कभी भी आपको पैसा नहीं देता। आपने देखा होगा गुरु की जो राशियां हैं, मतलब गुरु की दो राशियां हैं, धनु राशि और मीन राशि। तो ये जो दोनों राशियां हैं, ये दोनों राशियां कभी पैसे के पीछे नहीं जाती, पैसे के बारे में बहुत ज़्यादा लालची नहीं होती। हालांकि बाकी की जो राशियां हैं वो थोड़ी सी लालची होती है, या फिर उन्हें जो पैसे से प्राप्त जो सुख होते हैं वो काफ़ी मतलब उन्हें अच्छे लगते हैं, या फिर उनको उनके प्रति उनका अट्रैक्शन काफ़ी ज़्यादा होता है। जैसे गुरु का जो शत्रु ग्रह है वो शुक्र माना जाता है, और शुक्र की जो राशियां हैं मतलब वृषभ राशि या फिर तुला राशि, इन राशियों में जो पैसों का जो अट्रैक्शन है वो अगर तुलना से देखो तो धनु और मीन राशि से थोड़ी ज़्यादा होता है। अभी ऐसे देखने के लिए जाए तो शुक्र जो है वो दैत्यों का गुरु कहा जाता है, और जो गुरु है, गुरु ग्रह है, वो आ, मतलब देवों का गुरु या फिर ईश्वरों का गुरु कहा जाता है। तो फिर इनमें जो प्राथमिक जो डिफरेंस है, फ़र्क है, वो वही है कि जो शुक्र है वो भी गुरु है, लेकिन उसकी जो समझ है वो जो प्राथमिक हम जो सुख बोलते हैं, अधिभौतिक सुख जिसे कहा जाता है, उसे कहा जाता है। और गुरु से जो मिलने वाला जो सुख है, इसे हम सुख नहीं कह सकते, लेकिन इसे हम समाधान कहते हैं। तो वही बात होती है कि अगर आपके कुंडली में गुरु अच्छा है तो आपको वो पैसा नहीं देगा, वो आपको समाधान देगा, जिसकी वजह से आपके मन में पैसे के प्रति जो भी खिंचाव है, जो भी आकर्षण है, वो इतना ज़्यादा नहीं देखा जाएगा। तो इसी वजह से जो गुरु ग्रह है वो गुरु ग्रह आपको पैसा नहीं देता, ये बात तो आपको क्लियर हो गई होगी। लेकिन ये जो गुरु ग्रह है वो सभी राशियों के लिए अच्छा नहीं होता। जैसे कि उसकी जो शत्रु राशियां हैं, अभी ये गुरु की शत्रु राशियां कौन सी कौन सी है, जैसे कि मैंने कहा कि वृषभ है, मिथुन है, कन्या है, तुला है, मकर है, कुंभ है। तो ये जो राशियां है, इन राशियों को जो गुरु है वो शुभ फल नहीं देता, क्योंकि यह जो राशियां है वो राशियां गुरु के शत्रु ग्रहों की राशियां है। तो वो अगर आपका लगन हो या फिर आपकी राशि है तो फिर ये जो गुरु का जो भ्रमण है वो आपको शुभ फल नहीं देगा। लेकिन बाकी की जो भी राशियां हैं, मतलब मेष राशि है, उसके बाद कर्क राशि है, सिंह राशि है, वृश्चिक राशि है, या फिर मीन राशि है, या फिर धनु राशि है, इन राशियों को जो गुरु का जो भ्रमण है वो शुभ फल देता है। क्योंकि बाकी के जो भी मैंने राशि बताई उसमें गुरु का जो गुरु के शत्रु ग्रहों की राशि होने के कारण वह संपूर्णता शुभ ग्रह नहीं होता। तो आप अभी से ये मन में अच्छी तरह से जान लो कि जो गुरु ग्रह है वो पूर्णतः शुभ सभी राशियों के लिए नहीं होता। हालांकि एक बात इस ग्रह में के ग्रह में है कि अगर ये शत्रु अगर आपकी राशि, जैसे मैंने कहा कि वृषभ है, मिथुन है, या फिर जो मैंने उसमें ग्रुप में कहा वो अगर आपकी राशि है तो यह जो गुरु ग्रह है वो आपको शुभ अशुभ जो परिणाम है वह देगा, लेकिन जो उसकी जो इंटेंसिटी होती है, उसकी जो तीव्रता होती है वह ज़्यादा नहीं होती। मतलब उसका जो मूलभूत स्वभाव है, समाधान देने वाला जो स्वभाव है वो उसी के पास रहता है हमेशा, लेकिन उसकी जो तीव्रता है वो ज़्यादा नहीं होती। लेकिन वो पूर्णतः ये जो मैंने राशि अभी गिनवाई उन राशि के लिए पूर्णतः शुभ नहीं होता। तो ये बात जाननी बहुत ज़्यादा ज़्यादा ज़रूरी है। और ये भी बात आप अच्छी तरह से ध्यान में रख लो कि कोई भी जो ग्रह है, मतलब जो बारह ग्रह है, चंद्रमा, रवि है, बुध, शुक्र, शनि और उसके हर्षल, नेपच्यून, प्लूटो, राहु, केतु, ये जो सभी ग्रह है वह सभी ग्रह संपूर्णता शुभ या फिर संपूर्णता अशुभ किसी भी कुंडली के लिए नहीं होते। ऐसा कभी नहीं होता। फिर उन वो वो जो ग्रह है उस राशि में किस प्रकार से, हालांकि जो अभी जो मैं ज्ञान आपके बता रहे जा रहा हूँ, जो नॉलेज वो थोड़ा डीप है, लेकिन फिर भी आप ये हमें ये कभी हमेशा मन में नहीं लेना कि कोई भी ग्रह आपके लिए पूर्णतः अशुभ है। जैसे कि मंगल के ग्रह, मंगल ग्रह के बारे में कहा जाता है कि मंगल जो ग्रह है वो पाप ग्रह है, लेकिन मंगल संपूर्णतः पाप ग्रह नहीं है। अगर आपकी कर्क राशि है, सिंह राशि है, या फिर आपका कर्क लगन है, सिंह लगन है, तो इन दोनों लगन के लिए ये जो मंगल ग्रह है वो राजयोग कारक होता है। जी हाँ, और ये जो गुरु ग्रह है उसके बारे में भी कहा जाता सकता है। हालांकि जो गुरु ग्रह है वो संपूर्णतः राजयोग कारक किसी भी लगन के लिए या फिर किसी के किसी भी राशि के लिए नहीं होता। लेकिन जो मंगल ग्रह हम नॉर्मली सोचते हैं कि मंगली अगर कुंडली है तो बहुत थोड़ा खतरा होता है, प्रॉब्लम होता है, तो वो उस बात में भी ज़्यादा तथ्य नहीं है। उसके बारे में भी हम वीडियो हम अपलोड करेंगे, नीचे आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर करना, वो उसके बारे में लिखना। लेकिन मैं जो बताने जा रहा हूँ कि ये जो मंगल ग्रह हम जो सोचते हैं वो पूर्णतः अशुभ भी नहीं है। जैसे मैंने कहा ना कि कर्क लगन या फिर सिंह लगन है या फिर आपकी कर्क सिंह राशि है, तो जो मंगल ग्रह वो राजयोग कारक हो जाता है। तो मन में ये जो भ्रांति है वो कभी नहीं रखना कि कोई भी ग्रह जो है, मतलब आपके आपकी कुंडली की बहुत ही डीप स्टडी करने के बाद ही समझ में आ सकती है बात कि आपके लिए, आपके राशि के लिए या फिर आपके लगन के लिए ऐसा कौन सा ग्रह है जो कि आपके लिए शुभ फलदायी हो सकता है। तो अभी इससे दिमाग से ये बात थोड़ा सा हटा दो कि जो गुरु ग्रह है वह अगर आपकी जब मैंने राशि बताई, जो वृषभ मिथुन की ग्रुप की जो राशि है, उसके लिए पूर्णतः शुभ नहीं होता। तो दोस्तों ये था गुरु ग्रह के बारे में, जब वो शुभ होता है या नहीं, इसके संदर्भ में चर्चा। आपको ये वीडियो कैसे लगा, आपने किस तरह से अनुभव किया, इसके बारे में नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। और अपना ये जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब करना, बेल आइकन भी दबा देना, जिसकी वजह से अपने चैनल के नए नए वीडियो जो हर दिन अपलोड होते हैं उसके लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगी। धन्यवाद।